हलो एवरिवन, वेलकुम बैक तो माई चैनल, मेरा नम शुदेशना है और मैं आज आप लोगों साथ एक DIY हेर ग्रोथ ओयल शेर करने वाली हूँ यह जो हेर ग्रोथ ओयल है यह आपके हेर्स को लंबा घना और मैनेज़ेबल बनाने में हेल्प करेगा अगर आपके हेर्स समय से पहले सफेद हो रहे तो यह उसको स्टॉप करने में हेल्प करेगा और अगर आपके हेर्स में डांड्रोफ की प्रॉबलम है तो यह उसको भी रिड्यूस करने में हेल्प करेगा तो और ज्यादा बाते ना करते हुए चलिए देख लेते हैं इस hair growth oil को कैसे बना तो इस hair growth oil को बनाने के लिए हमें सबसे पहले एक bowl में 1 tablespoon मेथी दाना लेना है या फिर fenugreek seed आप कह सकते हैं जो fenugreek seed होता है उसमें protein and nicotic acid होता है जो हमारे hair fall को reduce करने में help करता है इसमें vitamin A, K and C होता है जो हमारे roots को strong बनाने में help करता है और हमारे hair growth को promote करने में भी help करता है उसके बाद हमें इसमें 3 tablespoon coconut oil add करना है जो coconut oil है वो मैंने salimar का use किया है आप कोई भी brand का coconut oil use कर सकते हैं उसके बाद मैं इसमें 3 tablespoon mustard oil add कर रही हूँ coconut oil and mustard oil हमारे hair को moisturize करने में help करेगा और हमारे hair को shiny and soft बनाएगा उसके बाद हम इसमें 1 tablespoon castor oil add करेंगे जो castor oil होता है उसमें vitamin E की मातरा बहुत ज्यादा होती है जो हमारे hair के लिए बहुत beneficial होता है हम इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे और इसे हम double boiler process में गरम करेंगे आप इसे अच्छी तरह से ऐसे double boiler process में 15-20 minutes सब गरम करने के बाद इसे थंडा होने के लिए छोड़ देना उसके बाद एक airtight container में store कर लेना इस hair oil को लगाने से पहले हम अपने hairs को अच्छी तरह से निटैंगल कर लेंगे उसके बाद हम इस hair oil को एक बोल में हमें जितना चाहिए होगा उतना निकाल लेंगे और इसे थोड़ा सा गरम कर लेंगे हमें इस hair oil को अपने पूरे scalp में अपने पूरे hair length में अच्छी तरह से अपलाई करना है आप इसे अपलाई करने के बाद इस scalp को 5-10 minutes तक मसाज करिए scalp को मसाज करने से scalp में blood circulation improve होता है जो हमारे hair growth को promote करने में help करता है आप इस hair oil को लगाने के बाद overnight छोड़ दीजिए अगर आप overnight नहीं छोड़ना चाते तो आप इसे minimum 2 hours तक छोड़ दीजिए उसके बाद आप अपने hairs को shampoo कर लीजिए और इस hair oil को आप week में 2-3 times आराम से यूज़ कर सकते है और इस hair oil को बनाने के बाद आप इस hair oil को room temperature में 5-6 months तक आराम से store करके रख सकते है अगर आपको मेरा आज का वीडियो अच्छा लगा है तो इस वीडियो को like करे नीचे comment करे और इसे अपने friends and family के साथ share करे और अगर अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को subscribe नहीं किया तो please मेरे चैनल को subscribe कर दीजे और उस bell बटन को भी hit कर दीजे ताकि मेरे वीडियो के notification आपको मिलते रहे